हेलो फ्रेंड्स, मैं GDS Dental से Dr. Rohit Sharma और हम बात कर रहे थे tips and tricks of extraction की। हमने अपनी लास्ट वीडियो के अंदर देखा कि आप पेशेंट को सिलेक्ट कैसे करोगे, उसकी मेडिकल हिस्ट्री में क्या-क्या देखोगे, टूथ की डिफिकल्टी लेवल कैसे चेक करोगे, कैसे जज कर सकते हो कि ये दांत आपके स्किल के अंदर आता है या नहीं आता। और अगर आपने अब मन बना ही लिया extraction करने का, तो अब देखते हैं चेयर पोजीशंस क्या रखने चाहिए extraction करते वक्त। आपको एलिवेटर का कौन सा प्रिंसिपल यूज करना है या आपने फोर्सेप्स कैसे यूज करनी है। तो सबसे पहले हम देखते हैं चेयर पोजीशंस को। राइट मैंडिबुलर पोस्टीरियर को छोड़कर आपको पेशेंट के राइट में ही खड़ा होना है और मैंडिबुलर राइट पोस्टीरियर के लिए आपको पेशेंट के पीछे खड़ा होना है। नेक्स्ट है हाइट ऑफ चेयर। मैक्सिला के टीथ रिमूवल के लिए आपको चेयर अपने शोल्डर लेवल से थोड़ी सी नीचे रखनी है और मैंडिबुलर टीथ रिमूवल के लिए आपको चेयर एल्बो से थोड़ी सी नीचे रखनी है, यानी मैक्सिलरी टीथ extraction के लिए आपको चेयर थोड़ी सी ऊपर रखनी है और मैंडिबुलर टीथ extraction के लिए थोड़ी सी नीचे रखनी है। extraction के वक्त हमारे अपोजिट हैंड का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है। अपोजिंग हैंड की फिंगर्स, अपोजिंग हैंड्स की एक फिंगर आपने बक्कल रखनी है, एक लिंगुअल रखनी है। आपने extraction के वक्त ध्यान देना है कि एडजेसेंट टीथ पर अनवांटेड फोर्स ना पड़े। बहुत बार ये गलती हो सकती है कि हम एडजेसेंट टीथ को अननेसेसरीली लग्जेट कर दें। अगर आप मैंडिबुलर टीथ को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं तो अपोजिंग हैंड मैंडिबल को भी सपोर्ट करेगा। अगर आप मैंडिबल को सपोर्ट नहीं करेंगे और extraction के बाद एक्सेसिव फोर्स की वजह से टीएमजे प्रॉब्लम डेवलप हो सकती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है correct grip of forcep. Forcep को होल्ड करते वक्त आपने फिंगर्स को इन बिटवीन नहीं डालना है और Forcep को आप जितना नीचे से पकड़ेंगे उतना काम आसान हो जाएगा, उतनी ही फोर्स मल्टीप्लाई हो जाएगी Forcep के अंदर। Now let's jump to mechanical principles of extraction. First है expansion of bony socket. Bony socket expansion काफी इंपॉर्टेंट चीज है, इसको हम लग्जेट करना भी कहते हैं और ज्यादातर हम लग्जेटर या एलिवेटर से इसको अचीव करते हैं। पर हर टूथ के बोनी सॉकेट को एक्सपेंड करना आसान नहीं है। Bone expansion number of root surrounding bone के ऊपर निर्भर करती है। बहुत बार हम ये गलती करते हैं कि लग्जेट करने के चक्कर में क्राउन ही तोड़ देते हैं। बोनी एक्सपेंशन ज़्यादातर इसलिए हो पाती है क्योंकि weak buccal bone and interradicular septa छोटे फ्रेगमेंट में टूट जाते हैं। सेकंड है use of elevator. Elevator and luxator का काम होता है कि वो आसानी से दांत को बाहर की तरफ धक्का देते हैं।
और ये इंस्ट्रूमेंट तीन चीज़ों पर काम करता है। फर्स्ट है लीवर, सेकंड है Wedge एंड थर्ड है wheel and axle. First lever principle को देखते हैं। लीवर का काम है कम फोर्स से ज़्यादा वजन उठाना। इस पिक्चर को देखो, अगर हम बड़ी साइड से फोर्स डालेंगे तो छोटे साइड पर काफ़ी सारा वजन को भी उठा सकते हैं। और बीच वाले को फलक्रम कहते हैं, जिसके ऊपर ये रॉड काम करती है। Extraction में लॉन्ग साइड हमारा Elevator का हैंडल बनता है एंड शॉर्ट साइड Elevator की टिप एंड इंटरडेंटल बोन हमारा फलक्रम होता है। Elevator हमारी फोर्स को 100 टाइम्स मल्टीप्लाई कर देता है, जिसके कारण हम या तो टूथ रिमूव कर देते हैं या तोड़ देते हैं। सेकंड है Wedge प्रिंसिपल। इसका मतलब है एक मयान में दो तलवारें नहीं रह सकती। जब हम जबरदस्ती स्मॉल Elevator या लग्जेटर को रूट स्पेस में घुसाते हैं तो रूट पॉपअप करके बाहर आ जाती है एंड इस प्रिंसिपल को हम सिंगल कॉनिकल रूट में अप्लाई करते हैं और स्ट्रेट Elevator या लग्जेटर को यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है Wheel & Axle principle. ये प्रिंसिपल हम ट्रायंगुलर या पेनेट शेप्ड Elevator से यूज करते हैं and maximum time lower molar में यूज करा जाता है, जब एक रूट निकल जाती है और दूसरी रह जाती है। एलिवेटर्स को यूज करने के प्रिंसिपल जानने के बाद now let's move to forcep. Principles of forcep use. Forceps tooth removal के प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट हैं और Elevator बस हमारा काम आसान करते हैं। Forcep से हम दो चीज़ें अचीव करते हैं। पहला, बोनी सॉकेट को एक्सपेंड करना और सेकंड, टूथ को सॉकेट से बाहर निकालना। Forcep को यूज़ करते वक्त हम पांच तरह के मोशन को यूज़ करते हैं। फर्स्ट है अपाइकल प्रेशर, जो कि पेरियोडोंटल सील को ब्रेक करता है। सेकंड है बक्कल फोर्स, जो कि बक्कल प्लेट को एक्सपेंड करता है। थर्ड है लिंगुअल फोर्स, जो कि लिंगुअल क्रेस्ट को एक्सपेंड करता है। फोर्थ है रोटेशनल फोर्स, जो पूरे सॉकेट को एक्सपेंड करता है। एंड फिफ्थ है पुल आउट फोर्स, जो टूथ को बाहर निकालता है। फर्स्ट है अपाइकल प्रेशर। इससे हम दो गोल अचीव करते हैं। फर्स्ट है बोनी एक्सपेंशन एंड सेकंड है सेंटर ऑफ रोटेशन। जब हम अपाइकल प्रेशर यूज करते हैं तो पीडीएल ब्रेक हो जाता है एंड टूथ के अंदर मूव होने से बोनी एक्सपेंशन मिलती है। अगर हम Forcep को सीजे पर लगाते हैं तो centre of rotation bone crest पर बनता है एंड रूट ब्रेक होने के चांसेस हो जाते हैं। पर जब हम टूथ को बिलो सीजे या फर्केशन एरिया से होल्ड करते हैं तो सेंटर ऑफ रोटेशन अपाइकली चला जाता है एंड रूट फ्रैक्चर होने के चांसेस कम हो जाते हैं। नेक्स्ट है बक्कल फोर्स।
जब हम बक्कल फोर्स डालते हैं तो बक्कल प्लेट एक्सपेंड होती है, पर साथ में लिंगुअल अपाइकल प्रेशर भी डालती है। नेक्स्ट है लिंगुअल प्रेशर। इस फोर्स में लिंगुओक्रेस्टल बोन एक्सपेंड होती है पर अपाइकल बक्कल फोर्स भी पड़ती है। हमें एक्सेसिव बक्कल बोन में प्रेशर डालना अवॉइड करना चाहिए क्योंकि बक्कल बोन वीक होती है एंड चिप ऑफ हो सकती है। नेक्स्ट है रोटेशनल प्रेशर। इस फोर्स से इंटरनल सॉकेट एक्सपेंड हो जाता है एंड कॉनिकल रूट्स में काफ़ी यूजफुल होता है। अगर रूट्स फ्यूज हैं तो भी यूज हो सकता है और अपर थर्ड मोलर में ये रोटेशनल फोर्स काफ़ी काम आती है। पर अगर रूट कर्व्ड हैं एंड मल्टीपल रूट्स हैं तो इस फोर्स से रूट फ्रैक्चर हो सकती हैं। एंड लास्ट है ट्रैक्शन प्रेशर। जब आपको लगे सॉकेट सफिशिएंटली एक्सपेंड हो गया है एंड टूथ मोबाइल हो गया है तब आप इस फोर्स से टूथ को पुल कर लें। फ्रेंड्स, ये सारी बातें तो थ्योरेटिकल हैं, जब तक आप ये प्रैक्टिकल नहीं करके देख लेंगे कि एलिवेटर को यूज कैसे करना है, कहाँ पे एंगेज करना है, फोर्सेप को एक्चुअली में कहाँ से पकड़ना है, तो आपको extraction नहीं आ सकती। ये सारी बातें चाहे आप याद करो या ना करो। इसीलिए अगर आपको पेशेंट्स पे प्रैक्टिस करनी है, पेशेंट्स पे सीखना है, तो GDS Dental Academy को ज्वाइन करो। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि इन सारे प्रिंसिपल को एक्चुअली यूज कैसे करना है टूथ को रिमूव करने के लिए, और रिमूव करने के बाद आपको पेशेंट को क्या-क्या इंस्ट्रक्शंस देनी होती हैं, केयर कैसे करनी होती है। Thank you for watching. Please subscribe our channel for watching other useful videos. Thank you.